इस वीडियो में हम बताएंगे कि jioPOS Plus से किसी भी Jio नंबर पर रिचार्ज करके 26% का Commission कैसे कमाएंगे। अगर आप एक दिन में 10 भी रिचार्ज कर देते हैं तो आराम से 500 से 600 रुपया तक का अर्निंग कर सकते हैं। अगर आप लोग को विश्वास नहीं होता है तो सबसे पहले हम आपको अपने jioPOS Plus का हिस्ट्री चेक करके आपको दिखाएंगे। जो पिछले हम रिचार्ज किए हैं, कुछ दिनों से रिचार्ज कर रहे हैं, तो jioPOS Plus में तो 7 डे का ही हिस्ट्री यहाँ पर दिखाई देगा। तो हम आपको 7 डेज के अंदर का ही रिचार्ज हिस्ट्री दिखाने की कोशिश करेंगे कि हमको 26% की Commission मिलता है कि नहीं मिलता है। तो हम तो अर्निंग कर रहे हैं jioPOS Plus से रिचार्ज करके 26% का Commission, तो आप लोग के साथ शेयर कर रहे हैं ताकि आप लोग भी इससे अर्निंग कर सकते हैं किसी भी Jio नंबर पर रिचार्ज करके। तो सबसे पहले आप अपने jioPOS Plus को यूजर आईडी पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मेरा jioPOS Plus successfully login हो चुका है। तो सबसे पहले हम दिखाएंगे अपना रिचार्ज हिस्ट्री कि सही में हमको 26% का Commission मिलता है कि नहीं मिलता है किसी भी Jio नंबर पर रिचार्ज करने पर। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ 3 लाइन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद Jio सेल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका रिचार्ज हिस्ट्री निकल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको दिखा देगा कब किसके नंबर पर कितना रिचार्ज किए हैं, कितना Commission मिलेगा, सभी कुछ यहाँ पर शो होने लगेगा। तो चलिए हम आपको एक एक करके समझाने की कोशिश करते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर रिचार्ज किए थे 24 तारीख को, इतना टाइम में रिचार्ज किए थे एक नंबर पर 239 रुपया। उस नंबर को भी आप देख सकते हैं, इस नंबर पर हम रिचार्ज किए थे इतना रुपया, लेकिन हमको यहाँ पर 47 रुपया 80 पैसा का Commission मिला है। तो चलिए उस नंबर को भी दिखा देते हैं कि उसी नंबर का Commission है कि नहीं है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोनों नंबर सेम है, तो मतलब इसी नंबर में जो रिचार्ज किए हैं हम 239 रुपया, तो उसी का Commission हमको यहाँ पर 47 रुपया 80 पैसा मिला है। उसके बाद चलिए हम दूसरा फिर से दिखा देते हैं। यहाँ पर हमने रिचार्ज किए थे 209 रुपया। चलिए इसका नंबर भी दिखाते हैं। इस नंबर पर हमने 209 रुपया का रिचार्ज किए थे, तो यहाँ पर 41 रुपया 8 पैसा का Commission मिला है। तो आप लोग सोच रहे हैं कि यहाँ पर तो 20% का Commission मिला है। अगर आप लोग कैलकुलेटर कर रहे हैं तो यहाँ पर आप लोग सोच रहे हैं कि 20% का Commission मिला है, तो मैं बता दूं कि यहाँ पर हमको 20% का Commission मिला है, लेकिन मेरा जब वॉलेट में ऑटो रिफिल होता है तो वहाँ पर हमको फिर से यहाँ पर 6% का Commission मिलता है। अगर आपका jioPOS Plus auto refill नहीं होता है तो आपको वहाँ पर 4% का Commission मिलता है। अगर आपका ऑटो रिफिल होता है तो वहाँ पर आपको 6% के Commission मिलता है। तो उसके हिसाब से आपका मान लीजिए ऑटो रिफिल हुआ 6% प्लस अगर कीजिएगा 20% तो यहाँ पर टोटल हो जाता है 26% Commission आपका। चलिए हम और दूसरा भी दिखा देते हैं। आप देखिए यहाँ पर दूसरा यहाँ पर रिचार्ज किए हैं 209 रुपया का, तो यहाँ पर 41 रुपया 80 पैसा का Commission मिला है।
तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हम जितना भी रिचार्ज किए हैं तो 200 रुपया से ऊपर का रिचार्ज किए हैं और सभी में हमको यहाँ पर 20% का Commission मिला है। और जब ऑटो रिफिल होता है तो वहाँ पर 6% का Commission मिलता है। अगर अपने से ऐड करते हैं पैसा तो वहाँ पर आपको 4% का Commission मिलता है। तो इस तरह से टोटल आपका 24 से लेकर 26% का Commission एक Jio नंबर पर रिचार्ज करने से मिलता है। तो आप लोग jioPOS Plus से कैसे रिचार्ज करेंगे तो आपको भी यहाँ पर 26% या 24% के Commission मिलेगी। तो चलिए हम सबसे पहले बता देते हैं कि जो भी आपको रिचार्ज करना है किसी भी Jio नंबर पर तो वो 200 रुपया से ऊपर का रिचार्ज होना चाहिए। 200 रुपया से ऊपर का रिचार्ज करेंगे तभी आपको 20% का Commission अलग से मिलेगा, नहीं तो आपका जो 4% Commission है या 6% Commission है वही आपको मिलेगा। तो मतलब अगर आपको किसी भी Jio नंबर पर रिचार्ज करना है तो 200 रुपया से ऊपर का आपको रिचार्ज करना है तभी आपको 20% का Commission मिलेगा। तो आप कैसे रिचार्ज करेंगे, तो सबसे पहले आपको तो बैक आना है। तो चलिए हम बैक आ जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप Jio नंबर को डाल सकते हैं, नहीं तो सिंपली आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर रिचार्ज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ से रिचार्ज सेलेक्ट करना है। यहाँ पर दोनों जगह में उस मोबाइल नंबर को डाल देना है जिस मोबाइल नंबर पर रिचार्ज करेंगे। तो चलिए हम दोनों जगह में मोबाइल नंबर को डाल देते हैं Jio के। तो हमने एक मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल दिए हैं जो Jio के है। उसके बाद यहाँ ब्राउज प्लान पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको प्लान सेलेक्ट करना है कस्टमर के लिए कि कितना का रिचार्ज कराना चाहते हैं। तो सिंपली आपको 200 से ऊपर का रिचार्ज सेलेक्ट करना है। कस्टमर को बता देना है कि 200 इतना रुपया का आपको रिचार्ज करना है जिसमें हमको कुछ ज़्यादा Commission मिलेगा।
तो
कस्टमर मान जाएगी रिचार्ज करने के लिए। तो सिंपली आपको 200 रुपया से ऊपर वाला प्लान सेलेक्ट करना है। जैसे कि हमने यहाँ पर अगर 209 रुपया वाला ही सिंपली हमको सेलेक्ट करके दिखाते हैं हम आपको। उसके बाद आपको यहाँ प्रोसीड टू पे पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ Jio मार्ट कैशबैक पर क्लिक करना है, JM cashback, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद गेट एलिजिबल अमाउंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर कस्टमर का मोबाइल नंबर शो होगा। उसके बाद यहाँ पर कैशबैक शो होगा कि आप इस रिचार्ज पर कितना कैशबैक को यूज कर सकते हैं। और हाँ, अगर इस नंबर पर कैशबैक अवेलेबल रहेगा तभी आपका यहाँ पर शो होगा, नहीं तो नहीं शो होगा। तो कैसे शो होगा, इस नंबर पर अगर पहले ही अगर कस्टमर ने किसी जगह पर 200 रुपया से ऊपर का रिचार्ज कराया है, 200 रुपया से ऊपर का रिचार्ज कराया है तो उसको 20% का Commission उसको उसके Jio मार्ट में शो होगा। मतलब जो Jio मार्ट होता है उसमें उसका वॉलेट में जो 20% का Commission शो होगा। जितना भी कस्टमर ने 200 रुपया से ऊपर का रिचार्ज कराया है उसके 20% Commission Jio मार्ट में शो होगा। उसके बाद से अगर आप रिचार्ज करेंगे तो यहाँ पर उसका कैशबैक शो होगा। तो यहाँ पर बता देगा कि हाँ कस्टमर के मोबाइल पर कैशबैक है, उससे आप यूज कर सकते हैं इतना परसेंट।
तो आप अगले बार से जितना रिचार्ज करेंगे उसका 20% ही आप यूज कर सकेंगे। मान लीजिए अगर अभी 239 रुपया का रिचार्ज करते हैं इसी नंबर पर, तो यहाँ पर 47 रुपया 80 पैसा यूज कर सकते थे हम। तो यहाँ पर हमने 209 रुपया सिलेक्ट किए हैं, इसीलिए 41 रुपया 80 पैसा हम यूज कर सकते हैं। मतलब 209 रुपया का जो कमीशन होता है 20%, तो उस 20% को हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर इंटर OTP, तो OTP आप कौन सा डालेंगे, तो सबसे पहले मैं बता दूं कस्टमर के मोबाइल पर आपको डायल बॉक्स को इस तरह से ओपन करना है।
कि
ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए शो हो रहा है, इस नंबर को आपको कॉलिंग करना है। इस नंबर को जैसे ही कॉलिंग करेंगे तो आपको कस्टमर के Jio नंबर से ही कॉलिंग करना है। जिस Jio नंबर पर रिचार्ज करेंगे उसी नंबर से आपको डायल करना है। इस नंबर को डायल करेंगे तो ऑटोमेटिक ही कॉल कट हो जाएगा और कस्टमर के मोबाइल पे एक OTP आ जाएगा। तो चलिए हम कॉलिंग करते हैं। तो हम यहाँ Jio पर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर कॉल कट हो चुकी है। उसके बाद आपको मैसेज बॉक्स को ओपन करना है कस्टमर का। यहाँ पर मैसेज बॉक्स को ओपन जैसे ही करेंगे तो आपके Jio मार्ट के तरफ से यहाँ पर OTP आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Jio मार्ट की तरफ से यहाँ पर महा कैशबैक का OTP आ चुका है। तो इस पर क्लिक करेंगे, इस पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस कस्टमर के इस नंबर पर इतना रुपया का कैशबैक अभी उसके वॉलेट में है, तो इसे आप यूज कर सकते हैं। और इस OTP को आपको वहाँ पर डालना है। तो चलिए हम इस OTP को वहाँ पर डाल देते हैं। तो हमने यहाँ पर OTP डाल दिए हैं। OTP डालने के बाद आपको डन पर क्लिक करना है। डन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर 20% का यहाँ पर माइनस हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम उस नंबर पर यहाँ पर 209 रुपये का रिचार्ज करेंगे, लेकिन मेरा वॉलेट से जो कटेगा वो 167 रुपया 20 पैसा कटेगा। तो रिचार्ज करने के लिए आपको सिंपली यहाँ कैश पर क्लिक करना है। उसके बाद डन पर क्लिक कर देना है। डन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके वॉलेट से 167 रुपया कट जाएगा और कस्टमर के नंबर पर 209 रुपया का रिचार्ज हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने jioPOS Plus से किसी भी Jio नंबर पर रिचार्ज करके 24 से 26% का कमीशन कमा सकते हैं। लेकिन आपको कस्टमर के मोबाइल से इस नंबर को डायल करना ही होगा, तभी उसके नंबर पर एक OTP आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। तो सबसे पहले इस नंबर को कस्टमर के मोबाइल पर डायल करके आपको चेक कर लेना है कि उसके नंबर पर कैशबैक है कि नहीं है। वहाँ पर शो हो जाएगा कि कैशबैक है कि नहीं है। तो यहाँ पर देखिए जैसे बता रहा है कि इसमें इतना रुपया अभी कैशबैक है, 96 रुपया। तो इस तरह से कस्टमर के मोबाइल पर शो हो जाएगा कि कैशबैक है कि नहीं है। तो सबसे पहले आपको उस नंबर को कस्टमर के मोबाइल पर डायल कर लेना है। और ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।